बालों के सफेद होने से बचने के लिए अक्सर लोग अपने बालों पर hair color करते हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि आजकल तो हेयर highlight भी लोगों में काफी ट्रेंड कर रहा है। बालों में कलर करा के आपके बाल खूबसूरत तो बहुत लगते हैं, लेकिन इससे पहले आपको कुछ खास बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए। अगर आप भी hair color का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको इसके बारे में कुछ बातों का पता होना जरूरी है। ये कुछ जानकारी आपको सही रिजल्ट देने में मदद करेंगी। अगर आप अपने बालों पर कलर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इससे पहले अपने बालों पर conditioner और किसी भी तरह की कोई केमिकल वाली चीज का इस्तेमाल न करें। ऐसा करने से आपके बालों पर कलर अच्छे से नहीं चढ़ेगा। कलर करने से पहले बालों पर मेहंदी या henna नहीं लगी होनी चाहिए, क्योंकि इन चीजों के बालों पर लगे होने से कलर का रंग बढ़िया इफेक्ट नहीं आता है। इसलिए अगर आपके बालों पर ये चीजें लगी हैं तो इन्हें सिरके के पानी से धोकर अच्छे से साफ कर लें। बालों में hair color लगाते समय अक्सर ये आईब्रो या eye lashes पर लग जाता है, जिससे इनके बाल सफेद होने का खतरा रहता है। इसलिए जब भी hair color का इस्तेमाल करें तो उससे पहले इन पर Vaseline लगा लें। ऐसा करने से कलर eye lashes और आईब्रो पर नहीं चढ़ेगा। जब आपको अपने बाल में hair color का इस्तेमाल करना हो, इसे तभी मिक्स करें, क्योंकि इन्हें अधिक देर तक खुला रखने से इसका असर कम हो जाता है। अगर आप अपने बालों में hair color का इस्तेमाल करते हैं तो कभी भी दो कंपनी के कलर एक साथ मिलाकर न लगाएं, इससे इन्फेक्शन होने का डर रहता है। News Wing की ब्यूरो रिपोर्ट।